राधे राधे, कैसे हो आप सभी? Zydus life science buyback था, उसमें अप्लाई करने की डेट अनाउंस हो चुकी है। कंपनी ने आज अप्लाई डेट को अनाउंस कर दिया है। तो देखते हैं कि इस buyback में हम कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं, कैसे अप्लाई करना है। इसके साथ ही मैं आपको buyback के रिगार्डिंग काफी कुछ इंपॉर्टेंट डाटा शेयर करने वाला हूं आज। आज की वीडियो ना buyback वालों के लिए काफी इंफॉर्मेटिव होने वाली है। काफी कुछ मैं आपको शेयर करने वाला हूं जिससे आपको नॉलेज मिलेगी और फ्यूचर में भी आप buyback के अंदर क्लियर रह पाओगे कि क्या करना है क्या नहीं करना है। प्लीज इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट देख लेना, ये मेरी रिक्वेस्ट है। आपको आज की वीडियो में काफी नॉलेज मिलने वाली है। तो फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि कंपनी ने यहां पे शो किया है कि जो buyback अनाउंस हुआ था, जब मीटिंग हुई थी, उसके आगे पीछे कंपनी के शेयर का प्राइस क्या चल रहा था। तो इस पर नजर डालते हैं। Buyback के अंदर कंपनी दो बार मीटिंग करती है। फर्स्ट मीटिंग में क्या होता है, जहां बताया जाता है कि हम buyback को कंसिडर करने वाले हैं, और सेकंड मीटिंग में buyback अनाउंस होता है। क्लियर है? तो जो फर्स्ट मीटिंग हुई थी ना, वो हुई थी 5 फरवरी को। उससे पहले ट्रेडिंग डे के अंदर जो 2 फरवरी को था, उस दिन शेयर का प्राइस चल रहा था 761 का। और जिस दिन मीटिंग हुई थी, जिस मीटिंग में कंपनी बताती है कि मैं buyback को कंसिडर करने वाली हूं, अनाउंस नहीं करती है, खाली बताती है कंसिडर करने वाली हूं, वो मीटिंग के वाले 5 फरवरी को हुई थी। उस दिन प्राइस था 760 का। मतलब यहां पे भी प्राइस में कोई खास चेंज नहीं आया है, सेम चल रहा है। फिर उसके बाद कंपनी ने जब अनाउंस कर दिया कि भाई मैं buyback में विचार करने वाली हूं, और वो विचार कब करूंगी, वो मैं करूंगी 9 फरवरी को। 9 फरवरी को बोर्ड मीटिंग होगी, वहां हम तय करेंगे कि buyback कितना लेना है, कितना रेशियो है, क्या सब बात करेंगे। तो उसके एक दिन पहले मतलब 8 फरवरी तक शेयर का प्राइस चला गया था 802 रुपए का। तो आप देख रहे होंगे कि 5 फरवरी जब कंपनी ने अनाउंस किया कि मैं buyback लाने वाली हूं, तब से लेके 8 फरवरी सिर्फ 3 दिन के अंदर अंदर शेयर का प्राइस जो है 760 से 802 रुपए पहुंच गया है। मतलब मोटा मोटा 40 रुपए का इसमें गेन आ चुका है सिर्फ 2-3 दिन के अंदर अंदर ही इस न्यूज के कारण। अभी आगे चलते हैं। अब कंपनी ने मीटिंग की थी 9 तारीख को, उस दिन प्राइस था 805 रुपए का। और मीटिंग के अगले ट्रेडिंग सेशन में 9 को फ्राइडे था, 10-11 को छुट्टी हो गई है, बारह, 12 फरवरी को, मतलब मीटिंग के अगले ट्रेडिंग सेशन में जो प्राइस बंद हुआ है वो हुआ है 856 का। मतलब विद इन वन डे के अंदर प्राइस है वो 805 रुपए से 856 रुपए पहुंच गए। तो देख रहे हो, तो यहां मैं ये शो करना चाह रहा हूं कि जो buyback की कॉर्पोरेट एक्शन की डेट्स होती है ना, इन डेट्स के ऊपर बहुत चीज मैटर करती है। ये डेट्स के अनाउंस होने से ही ना प्राइस जो है शेयर का ऊपर भाग जाता है। इसलिए मैं कहता हूं कि कॉर्पोरेट एक्शन पे नजर रखा करो। जब भी वो अनाउंस होते हैं उसके बाद से लेके रिकॉर्ड डेट तक वो शेयर का प्राइस जो है वो काफी तेजी से ऊपर भागता है।
कई शेयर में तो ये प्राइस डेढ़ गुना हो जाता है, 400 का 600 हो जाता है, 600 का 800 हो जाता है, काफी तेजी से भागता है। सेकंड में बात करने वाला हूं कि इस buyback की जो रिकॉर्ड डेट थी ना, उस दिन के एंड में जो प्राइस बंद हुआ है वो हुआ है nine twenty three point two five rupees का। मतलब इस प्राइस पे शेयर बंद हुआ है, तो ये प्राइस फिक्स कर दिया गया है। इस प्राइस के अकॉर्डिंग जिनके पास 2 लाख से कम की वैल्यू के शेयर होंगे वो चले गए रिटेल कैटेगरी के अंदर, और जिनके पास 2 लाख से ऊपर की वैल्यू के शेयर होंगे वो चले गए जनरल कैटेगरी के अंदर। तो यहां कंपनी ने बताया है कि जिनके पास 216 शेयर से कम होंगे वो आएंगे जनरल नॉर्मल कैटेगरी के अंदर, मतलब रिटेल कैटेगरी के अंदर। मतलब रिटेल कैटेगरी में कौन लोग आएंगे? जिनके पास 216 शेयर है इस कंपनी के। अगर आपके पास उससे ज्यादा शेयर है तो आप जनरल कैटेगरी में चले गए हो, फिर आप नॉर्मल कैटेगरी में नहीं आए हो। इतना पॉइंट क्लियर हो गया। अब कंपनी देखिए क्या बोलती है यहां पे कि according to record date, record date के अकॉर्डिंग जो रिटेल कैटेगरी में लोग हैं उनकी संख्या जो है वो है 2,82,681। मतलब इतने लोग जो है वो रिटेल कैटेगरी में आ रहे हैं रिकॉर्ड डेट वाले दिन। इनके पास कितने शेयर्स है टोटल? वो शेयर्स है ninety nine thousand, ninety nine lakhs ninety eight thousand two fifty nine. तो ये फिगर ध्यान रखना, अभी से बात करने वाले आगे हम। हाँ, तो हमने क्या देखा था अभी कि जो रिटेल कैटेगरी में लोग आए हैं रिकॉर्ड डेट वाले दिन, वो समथिंग 2.82 लाख करीब आए हैं। ठीक है, अब कंपनी जो buyback में शेयर्स लेने वाली है वो 60 लाख के आसपास के है। ठीक है, एग्जैक्ट फिगर जो है वो 59 लाख कुछ का था। ठीक है, अब उसके अंदर से 15% जो होता है वो किसका होता है? रिटेल कैटेगरी का होता है। तो रिटेल कैटेगरी वालों के लिए कंपनी जो है वो लेने वाली शेयर्स है वो है eight lakh ninety five thousand five twenty three. मतलब इतने शेयर्स कंपनी जो है रिटेल कैटेगरी से लेने वाली है। और रिटेल लोग कितने हैं? 2.82 लाख। इसका मतलब क्या है कि अगर ये सभी शेयर, सभी लोग जो है वो भी buyback अप्लाई कर देंगे ना, तो भी ये नंबर टोटल शेयर से कम ही रहने वाले हैं। मतलब इस buyback के अंदर वन शेयर स्ट्रेटजी काम कर जाएगी। तो काफी लोगों के डाउट है, काफी लोग पूछते हैं, ये पूछते रहते हैं सर यूट्यूब पे देख रहे हैं हम, वो लोग बोल रहे हैं कि वन स्ट्रेटजी काम नहीं करेगी। तो ऐसा नहीं है, आपको डाटा शेयर कर दिया प्रॉपरली मैंने कि 2,82,000 लोग इसके अंदर रिकॉर्ड डेट पे है रिटेल कैटेगरी के अंदर, और कंपनी जो है वो 8.95 लाख शेयर लेने वाली है। तो इसका मतलब सबका एक एक शेयर पक्का जाएगा। तो जो भी बोलते हैं आपको कि वन शेयर स्ट्रेटजी काम नहीं करेगी इस buyback के अंदर, वो गलत बोल रहे हैं आपको। अब बात करते हैं हम एंटाइटलमेंट रेशियो की। समझते ये क्या होता है।
तो कंपनी क्या बोल रही है कि जितने लोगों के पास शेयर है रिटेल कैटेगरी में, उन सबको कंसीडर कर ले, मतलब मान लेते हैं कि वो सब अप्लाई कर दे। ऐसा होगा नहीं, ऐसा कभी नहीं हुआ है कि सब अप्लाई कर दे, बट मान लेते हैं कि सभी ने अप्लाई कर दिया तो आपके छह शेयर जाएंगे 67 शेयर में से, मतलब मोटा मोटा 9% के आसपास आपका कोटा निकल के आएगा। ये कब निकल के आएगा? जब हम मान ले कि सभी शेयर जो दो, सभी लोगों ने, जो 2.82 लाख लोग हैं, सभी लोगों ने buyback में अप्लाई कर दिया, टाइम से अप्लाई कर दिया, तब आपके 9% इसका रेशियो बन के आ सकता है। बट ऐसा कभी हुआ नहीं है, क्योंकि इसमें से काफी लोग ऐसे हैं जिन्होंने इसको लॉन्ग टर्म के लिए लेकर रखा हुआ है, वो लोग भी अप्लाई नहीं करेंगे। कुछ लोग ऐसे हैं जो डेट भूल जाएंगे, कुछ लोग ऐसे हैं जो buyback पे ध्यान देते ही नहीं है, क्योंकि वो अपने बाकी कामों में, जॉब में, लाइफ में बिजी है, तो वो buyback कंसिडर करते नहीं है। तो रफली हम बात करें तो मोटा मोटा फिगर इसका जो है वो 20% के आसपास ही आने वाला है। थोड़ा मोटा ऊपर नीचे हो सकता है, 17, 18, 20, 25 भी हो सकता है, बट रफली जो बात करें हम इतने ही आने वाला है। तो कई लोग डर गए हैं देख के कि सर हमारे 6 शेयर जाएंगे 69 शेयर में से, क्या रेशियो 9% का आने वाला है खाली बस? तो ऐसा नहीं है, ये होता है एंटाइटलमेंट रेशियो, ये मेन रेशियो नहीं होता है। ये रेशियो होता है जो रिकॉर्ड डेट पे जितने लोगों के पास शेयर्स है उतने में से कितने शेयर जाने वाले हैं। तो ये पॉइंट क्लियर कर लेना अपना। सेकंड, एक और डाउट लोग पूछते हैं, उनको मेल आएगा इसके रिगार्डिंग, तो वहां पे उनके अंदर जीरो शेयर लिखा हुआ आएगा एक्सेप्टेंस के अंदर। तो यहां कंपनी ने बताया भी है, कंपनी ने लिखा भी हुआ है इसके अंदर कि जिनके पास 11 शेयर से कम शेयर है ना, तो उनके अंदर वहां पे रेशियो में जो शेयर आएंगे वो जीरो लिखे आएंगे, मतलब उनके एंटाइटलमेंट शेयर जीरो हुए हैं, क्योंकि वो तो इस रेशियो को मान रहे हैं ना, वो तो कंप्यूटर कैलकुलेशन है। उनके अकॉर्डिंग तो ये है कि आपके पास 11 से कम शेयर है तो आपका एक शेयर भी नहीं लेंगे। तो आप उसको देखकर डरना मत, आपके जितने शेयर भी है वो सारे आपको अप्लाई करने हैं, और वन शेयर अगर है तो पक्का अप्लाई करना है, छोड़ना नहीं है उसको, आपका वो शेयर पक्का चला जाएगा। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो आपको मैंने क्लियर करने जरूरी थे। अब चेक करते हैं कि डेट्स क्या चल रही है। हाँ, तो डेट्स की बात करें तो buyback जो है वो ओपन होने वाला है 29 फरवरी को, मतलब वीरवार को, जो वीरवार आने वाला है 29 फरवरी को buyback में अप्लाई करना ओपन हो जाएगा। और buyback जो है अप्लाई की लास्ट डेट जो है वो है 6 मार्च की, बुधवार की। यहां बताया गया है कि 6 मार्च को शाम को 5 बजे buyback में अप्लाई करने का लास्ट टाइमिंग है। बट ध्यान रखना, आप किसी ब्रोकर के अंदर हो, आपका जो अकाउंट है वो किसी ब्रोकर में हो, चाहे Zerodha हो, upstox हो, एंजल हो, कोटक हो, कहीं भी हो, सबके अंदर टाइमिंग अलग मेंशन होती है। तो लास्ट दिन तक का वेट मत करना, टाइम से ही अपना buyback अप्लाई कर दो। आपको काफी टाइम दिया गया है 29 फरवरी से 6 मार्च, मतलब आपको 6 दिन दिए गए हैं, तो क्यों लास्ट दिन तक का वेट करना है?
और अप्लाई कैसे करना है उसके लिए मैंने वीडियो बना दी है ऑलरेडी। Zerodha में हो तो कैसे अप्लाई करते हैं उसकी वीडियो बनी हुई है। upstox में आपका अकाउंट है तो वहां कैसे अप्लाई करते हैं उसकी वीडियो बना रखी है। GROWW में आपका अकाउंट कैसे अकाउंट है तो वहां कैसे अप्लाई करते हैं वीडियो बना रखी है। अगर आपका अकाउंट AngelOne में है तो वहां थोड़ा सा अप्लाई का प्रोसेस अलग है, डिफरेंट है, उसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है। वहां अप्लाई करने के दो तरीके होते हैं। First one is CDSL easiest के द्वारा और second one is DDPI activate करके। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो जरूर देख लेना। मैं ये सारी वीडियो जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में ऐड कर रहा हूं, तो उन वीडियोस को आज ही देख लेना और चेक कर लेना कि कैसे अप्लाई करते हैं, कुछ रिक्वायरमेंट है उनके लिए तो वो पूरी कर लेना, वरना कहीं लास्ट दिन तक गए और कुछ रिक्वायरमेंट हुई भरने वाली वो नहीं हो पाई तो पंगा पड़ जाएगा। इसके साथ ही कुछ और भी कॉर्पोरेट एक्शन चल रहे हैं, कुछ कंपनी ने स्प्लिट अनाउंस कर रखा है, कुछ कंपनी के राइट इशू चल रहे हैं, कुछ कंपनी के buyback चल रहे हैं, उन सबके ऊपर वीडियो बनी हुई है ऑलरेडी चैनल के ऊपर, उनको भी जरूर देख लेना। प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना ताकि जो जानकारी मैंने शेयर करी है ना ये सब तक पहुंच सके, क्योंकि मुझे पता है मुझे डेली मैसेज मिलते हैं कि वन शेयर काम करेगा नहीं करेगा, ये चीज होगी नहीं होगी, तो इसलिए मैंने आपको सब कुछ शेयर किया। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर करना, साथ में चैनल सब्सक्राइब कर लेना। यहां आपको ऐसी सभी जानकारी मिलती रहेगी, कॉर्पोरेट एक्शन हो चाहे बैश बैश शेयर्स के नेम हो, IPO रिव्यू हो, ये सब मैं आपको शेयर करता रहता हूं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे जल्दी अगली वीडियो में किसी और इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.